Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. Alok industry में इसके रिजल्ट्स के चलते काफ़ी इसको इम्पैक्ट झेलना पड़ा था और काफ़ी लो Alok Industry चलते हुए हमें देखने को मिला था। लेकिन इन दिनों स्टॉक में तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रही है और इसकी लास्ट ट्रेडिंग देखेंगे तो आपको इसमें 5% की तेज़ी भी बनते हुए देखने को मिलेगी। और एमएससीआई इंडेक्स के रिलेटेड क्या कुछ इसमें खास होने जा रहा है जिसके चलते Alok Industry में अब हमें तेज़ी बनते हुए देखने को मिल सकती है, इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको आज का चार्ट पैटर्न बताना चाहूँगी, जिसमें आप देख सकते हैं बल्कि 5% की नहीं बल्कि यहाँ पे 5 टू 6 परसेंटेज की तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रही है। स्टॉक की ओपनिंग देख सकते हैं आप 19.60 पर हुई थी और कितने यानी कि 21 के करीब करीब ये स्टॉक क्लोज होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। ये एक शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। इसका हाई भी देख सकते हैं 21 के करीब का हमें देखने को मिल रहा था। और जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बता ही दिया था कि 20 टू 21 के इसके टारगेट प्राइसेस आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा होगा तो आप वो वीडियो जाकर देख सकते हैं, उसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ मैंने शेयर की है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर पिछले कुछ इसके ट्रेडिंग की बात की जाए तो 5 डेज पहले की आप ट्रेडिंग यहाँ पर देख सकते हैं। स्टॉक अपनी लिमिटेड रेंज में चलते हुए देखने को मिल रहा था, करीब करीब 19 रुपीज़ के आसपास ही स्टॉक ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा था। और आज स्टॉक में यानी कि पिछले ट्रेडिंग के बारे में बात की जाए तो इसमें 6% की तेज़ी बनते हुए देखने को मिली। तो इसके पीछे की कोई ना कोई वजह तो ज़रूर होगी, तो वो वजह क्या थी और क्या वो वजह में उतना दमखम है कि आप इसके अंदर और इन्वेस्टिंग बढ़ाएँ या अपनी होल्डिंग कायम करें रखें, तो ये बारे में हम जान लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर होल्डिंग बताना चाहूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग यहाँ पर कौन है, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। सबसे ज़्यादा हाईएस्ट होल्डिंग प्रमोटर में रिलायंस की देखने को मिल रही है। और रिलायंस इंडस्ट्री का कोई भी डिसीजन ऐसा मामूली साबित नहीं हो सकता, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्री खुद में ही एक ब्रांड है और जबकि उसकी होल्डिंग इस Alok Industry शेयर में है तो इसमें कुछ तो बात आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। और इनकी जो ये इन्वेस्टिंग होती है ये short term point of view नहीं होती है, ये काफ़ी लंबा गेम खेलते हुए देखने को मिलती है लॉन्ग टर्म वाइज। तो इसके चलते ये एक पॉजिटिव पॉइंट बनते हुए यहाँ पर देखने को मिल रहा है। म्यूचुअल फंड देख सकते हैं आप पर 3% का स्टेक यहाँ पर देखने को मिल रहा है। फॉरेन इन्वेस्टर भी यहाँ पर देख सकते हैं आप हेल्ड 14। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर इंडिविजुअल इन्वेस्टर की होल्डिंग भी देख सकते हैं आप 20.08% की देखने को मिल रही है। और इसमें सबसे ज़्यादा स्टेक अगर किसका होगा तो मेजोरिटी प्रमोटर्स का हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और प्रमोटर्स की होल्डिंग ये बताते हैं कि स्टॉक में अब भी दमखम कुछ बाकी है स्टॉक के अंदर। नेक्स्ट लेवल पर जो कि मैं एमएससीआई इस इंडेक्स के बारे में आपको बता रही थी, तो MSCI will added 33 smaller Indian stocks. तो इसमें एक स्टॉक नहीं बल्कि यहाँ पर 33 स्मॉलर इंडियन स्टॉक यहाँ पर इंक्लूड किए हैं एमएससीआई।
इस इंडेक्स के अंदर। तो आपको यहाँ पर alok industry का भी नाम यहाँ पर दिखता होगा कि alok industry को भी इसके अंदर शामिल किया हुआ है, तो जिसके चलते स्टॉक में आपको अच्छा खासा एक मोमेंटम बनते हुए देखने को मिल सकता है, यानी कि कुछ सपोर्टिंग पॉइंट यहाँ पर मिलते हुए देखने को मिल रहा है। अब एम एस सी आई यानी देखा जाए तो मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इंटरनेशनल इसके इंडेक्स में उनका शामिल होते हुए देखने को मिल रहा है ये स्टॉक। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी जो कि इसके होल्डिंग के बारे में ही बात है, जो कि इसके हम पिछले क्वार्टर के हिसाब से कंपेयर करेंगे कि क्या कुछ चेंजेस होते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं स्टॉक के अंदर। नंबर वन पर मैं आपको बात करना चाहूँगी फॉरेन इन्वेस्टर। तो फॉरेन इन्वेस्टर का स्टेक यहाँ पर बढ़ता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। Domestic institutional investor as usual यहाँ पर पहले की जैसी ही है और प्रमोटर्स की भी होल्डिंग कायम है 75% के साथ। अदर्स की होल्डिंग यहाँ पर थोड़ी सी वैरी होते हुए हमें देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर इसके रिटर्न की मैं बात करना चाहूँगी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक में इतना भी दम है कि स्टॉक फोर डिजिट तक क्या हमें रिटर्न दे सकता है। With in in three years one thousand fifty one point forty three percentage के स्टॉक ये दे चुका है और स्टॉक में इतनी काबिलियत भी हमें देखने को मिलती है। सिर्फ इसके अंदर जो पॉइंट है वो ये है कि इसके कॉम्पिटिटर्स बहुत से अवेलेबल होने की वजह से स्टॉक में हमें थोड़ा सी अप डाउन सिचुएशन देखने को मिल रही है। बाकी otherwise stock well and good है। नेक्स्ट लेवल पर जैसे कि आप इसका प्रीवियस डे का यहाँ पर वैल्यू देख सकते हैं 19.25 की और कितना ज़बरदस्त इसका ट्रेंड होते हुए देखने को 20.15 का। आप जो लोग इसके अंदर long term point of view नहीं जाना चाहते वो इसके अंदर यानी कि अब अगली ट्रेडिंग जब होगी यानी कि मंडे को, तो इसमें कुछ लोग प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि स्टॉक के अंदर इतने पॉजिटिव बात होने के बाद भी स्टॉक नीचे क्यों जा रहा है, तो कुछ लोग इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं क्योंकि वो जो लॉस से गुजर चुके हैं तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होना लाजमी है, लेकिन आप इसके अंदर होल्डिंग अपनी कायम रख सकते हैं। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बात करना चाहूँगी मैं आपको जो कि इसका नेट सेल्स से क्वार्टरली बेसिस पे आप देख सकते हैं यहाँ पर मार्च 20 के मुकाबले और मार्च 2021 यानी कि एक साल में स्टॉक में कितनी सेल्स ग्रोथ बढ़ते हुए हमें देखने को मिल रही है। देख सकते हैं थ्री डिजिट से बढ़कर फोर डिजिट्स में होते हुए देखने को मिल रहे हैं 1466 पर। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर देखा जाए तो आपको इसका प्रॉफिट टू इंटरेस्ट देखने को मिल जाएगा quarter on quarter basis negativity से स्टार्टिंग हुई थी और ये पॉजिटिविटी में बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है 1.27 के साथ। साथ ही साथ इसका प्रॉफिट आफ्टर दिस टैक्स देखा जाए यानी पैट की बात की जाए तो ये भी माइनस थ्री डिजिट नेगेटिव से अब ये पॉजिटिव थ्री डिजिट्स में आते हुए देखने को मिल रहा है 150.84 के साथ। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बात करना चाहूँगी पीबीआई P B I D D I T D के बारे में। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर भी नेगेटिव थ्री डिजिट से ये बढ़कर आप पॉजिटिव थ्री डिजिट्स में आते हुए देखने को मिल रहा है one hundred fifty two point sixteen crore rupees तक का। तो ये एक ज़बरदस्त बात है स्टॉक के अंदर होते हुए देखने को मिल रही है, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से ये बातें छुपी रह जाती है और आप लोग इसके अंदर नेगेटिविटी फैलाते जाते हैं और सोच भी वैसी रखकर इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग होते रहते, जिसके चलते स्टॉक नीचे की ओर जाते हुए ट्रेडिंग करते हुए हमें देखने को मिलता है। और कुछ बेस कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शॉर्ट टर्म के लिए इसके अंदर आते हैं, तो जैसे ही स्टॉक के अंदर अच्छे मोमेंटम देखने को मिलते हैं वैसे वो प्रॉफिट बुकिंग करते हैं। लेकिन जो लॉन्ग टर्म वाइज सोच रखते हैं उनके लिए वेल एंड गुड स्टॉक है, लेकिन रिस्की भी उतना ही ये स्टॉक आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि एक अपने हाई पॉइंट के बाद स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त हमें गिरावट होते हुए देखने को मिलती है। ये इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न हमें कहता है, तो ये बात आपको यहाँ पर समझनी चाहिए। वन ईयर के रिटर्न देख सकते हैं आप 94.42 परसेंटेज के देता है स्टॉक, सेक्टर वाइज 128% के, सेंसेक्स वाइज देखा जाए तो 55.21 परसेंटेज के स्टॉक हमें रिटर्न देते हुए देखने को मिल सकता है। तो alok industry के रिलेटेड एक खुशखबर आती हुई देखने को मिल रही है आपको, जो कि एक अच्छे तेज़ी की मोमेंटम बनाते हुए देखने को मिल रही है। तो आप सभी भी इस सभी का फ़ायदा उठाइएगा। So thank you so much.